बेट के सभी चाहतो चाहत्राओं को में नमस्का, मैं दॉक्तर शोभा सिंग, प्रॉफेसर नभ्यू कला के मखबाधिज महावित्यार है। जैसा कि आप सभी को विदित हैं, नई रष्टी शिक्षा नेति की फोर्जना मुझे थी हैं। जिसके लिए आप सभी को विख्या प्रशिक्षा आती हैं, आप सभी को बहुत बहुत शुक्ता हुआ है। भारत सरकार में पूरे 34 वर्ष बार नई रष्टी शिक्षा नेति की मंजूरी थी। इसके तहर देशपर में कुछी शिक्षा के लिए एक ही नियामक बनाने का दस्ताव रखा गया। जिसमें एक कॉमन एंट्रेस टेस्ट जैसे प्रावधान भी रखे हुए। वहीं मानव समसाथन विकास मत्रालय का नाम पदल कर नई रष्टी शिक्षानेति या अपना शिक्षा मत्रालय का नाम दिया रया। चोंतिस वर्षपूर ततकारीं प्रधान मंत्री राजीर गान्धी में 1986 में नई राष्टी शिक्षानीती को लागू किया था। एवं शिक्षा मंत्राले का नान बदलकर मानव समसाधान विकास मंत्राले किया। भारत की नई राष्टी शिक्षानीती की उत्खोषणा 30 जुनाई 2020 को कि गया। इसके पहले 1986 में राष्टी शिक्षानीती की उत्खोषणा की गया। जिसे 1992 में पुना सर्शोदित किया था और फिर उसे लगव किया था। अब 34 वशबात पुना नई शिक्षा नेती सरकार द्वारा को प्रस्तुत की गई है। इस नीती में सस्टेनेबिल डवलप्मेंट कोर संख्याव चाल जिसमें गुर्मत्ता कुल शिक्षा सबको अप्लब्य करवाने की पार कही गई है। केल में रखा गया और इसे धे को पुरा करने के लिए 23 तक का समय दिया गया। आधिवासी शित्रू में भी इसे लगू करने के लिए आश्रम शालाओं इश्वाती गई है। नई शिक्षानेती में यह सुनिश्चित किया गया कि हर जिपूल में शिक्षक छात्र का हुपात 30 एक से कम नावर रथा, 30 छात्रों के पर एक शिक्षक होना आनिवार है। सामाजी कार्थी रूप से बच्षित बच्चों की अधिक्ता वाले चात्रों में 25 और से कम नावर रखा जाएगा। कहने का आशाया है कि 30 छात्रों पर सामादे रूप से एक शिक्षक और इदी आधिवासी शेत्रिया कम नावर रखा जाएगा। केंटी सुचना इवां प्रसारण मंत्री श्री प्रकाश जावलेकर इवां मंत्री फोखरीवाल ने कहा कि 21 सदी के प्रमक कौशन इवां व्यवहारी जानकारे से विद्यार्थी वंचित नावों। उनका समक्र विकास को छट्री कफशा से व्यावारी ज्यान के साथ साथ ने व्यावसाई ज्यान भी दिया जाना चाहिए। इसके साथ ही डिस्टर्ण शिक्षा को भी और मर्पूत करने की बात कही गए। राश्ट्री शेक्षिन तक्नीक फोरम NETF का भी गठन किया गया। शिक्षा नीती 2020 में बहुत सी नई बाते शामिल की गए। जैसे सब ये पुछ शिक्षन संस्थानों में प्रवेश के लिए एक ही परिक्षा को यह परिक्षा नेशनल टेस्टिंग एजिंसी द्वारा कराई जाएंगे। एंफिल पार्टिक्राँ को बंदका किया गया। अब केमिस्ट्री मेंट्स के साथ फैशन डिजाइन विशर भी लिया जा सकता है। कला इमम्हानमिकी के साथ विज्यान विशर विशर भी पढ़े जा सकते हैं। इसके साथ ही सरकारी और नीजी उच्छी शिक्षर सर्थानों के लिए एक समान बांगण तैगिये गए है। अर्थात नियमक के फ्रेमबर्ण में एक ही है और पार्टिक्रम का शुर्ण निधारण होगा एक पहसे जिसके अधित कोई अनिशुर नहीं दिया जा सकता। उच्छी शिक्षर सर्थानों को शोध या रिसर्च के केदर की श्रेनियों में भी विभाजित किया जाएगा। नई शिक्षानिती 2020 में 10 प्लस 12 का फार्मूला खत्म हो जाएगा और उसके इस्थांग पर 5 प्लस 3 प्लस 3 प्लस 4 का फार्मूला लागन होगा जैसा कि मैं आपको अभी बताते हूं। राश्रिफ शिक्षानिती में जो नई बात आएज जी हो जही आएजी कि 10 प्लस 2 प्लस 4 का फार्मूला लागन होगा अर्थाथ जो बन्लें से मादा जल रहा हाता कि 10 प्लस 2 का फार्मूला था इसमें ट्रंटक्ति बढ़िए जाता था और या याँसाइज शिक्षान पर प्रथम पांच का आशे है कि प्रीन साल बच्चा प्रीव स्कूल या आगर बाड़ने पढ़ीगा जैसा कि पहले के समय में रहता था कि तीन साल के बच्चे को मॉंडे से ही या वाल मंतिर में रखा ज़े जाता था और वहां से लोगो अब ये शास्ती आदेश या इस नही शिक्षानिती में ये बाती उभुष्णा कर दो गई है कि प्रथम दीन साल के बच्चा है उसको प्रीज़ कुल या आगर बाड़ी प्रेंखन करना होगा एवं दो वर्ष कक्षा एक एवं कक्षा दो यहने पहली और करना होगा एवं करना होगा और तक है कंशों हगा और फ्राख सी, इस हुप प्लस थी कमशा से पांठों तेखेने, तीन कमशा हैं, और यसे में आजया बारड होई, तब उसकी ओम्र हो जाती है, प्लस थी कमशा से आठों तक बारड होई, तक बारड हो जाती है, प्लस थी कमशा से आठों तक बारड हो जाती है, यहां यह दिवाय बच्छा रिपीट भी करता है, तो कि ओम्र उसकी पंदावश हो सकती है, रेकिन यह दिवाय अच्छी तरह से बारड होई, बिना किसी गैप के वह पढ़ड़ा है, तो उसकी ओम्र प्रदावश हो की, और यहां जो तीन साथ उसके चट्मी से लेके आठों इसको मिजिल स्कूल केंते हैं, वर इडिल स्कूल की पढ़ाई क्प्रीट का रिएका अगया, अगया चार का आर्शा है, प्लेस पोक, अगया चार का आर्शा है कक्षा 9 से 12 सकी 14 से 18, कक्षा 9 से 12, यह ऐसा समय होता है आलब की जीवा में, जहां अविले उसे विश्यो चु को सकता है यहां है कि यहां पर kosphوں के बाद शेक्षर देनी माद क coaching को सहां विश्यों के चमाँ के विश्यों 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 के विश् पहले आपको कप्षा नौवीक तक सभी विशय पढ़ने होते थे और उसके बाद मैं उपना विशय में साइट करके एक शेट रिए दाता चाहिए हो जा सकता था लेकिन यहां भर वह सभी विशय में पढ़ सकता है इसका लाव से जिष्चेदूर की होगा क्योंकि आपको की बात करते हैं यह स्किल डवल्मेंट की भी बात करें हैं क्योंकि अदी ज्यादा से ज्यादा ऐक अक्षा से दें पर अने कशा हुआँ पर जयएगा तो उसका इसकर आज़ाध्य हम अच्छा होगा नहीं तो वज़ सीधा आके वानिट था मतमें वहेš विशह बादा है तो वह बादे फरे किकमें नहीं आपने हा हैं और से पर आगे उच्छी शिक्षा के लिए कोई परिशानी नहीं होगी ऐसे बहुत सी बाते इस नई शिक्षा में आ रही हैं जो कि हम लोगों को महां पर बताएंगे हैं क्योंकि इसके साथ हम एक तिस पर बताए थी कि भाई सब्सक्राइब पढ़ सकते और लेकिन अशानत ही किसी कारण वाश्य बिमारी के वज़े से या आर्थिक किसी कारण सिमय आगे की पढ़ाई नहीं कर पा रहा है तो यहां उसे एक सार्टिफिकेट मिल जाएगा लेकिन हम जब पहले की शिक्षा की निती बात करते हैं तो फर्स्टियर पास करने पर किसी लिए बिचाज चातरा को किसी प्रकार को भी सर्टिफिकेट जीन दीए या नहीं दिया जाता था किसी प्रकार से जब उस से करण से प्ढ़ाई श्पूर देता है तो से डिप्लोमा जिल सकता है कि आपने उसने फर्स्ट यह और सेंड या आर्ट्स जो भी वर्श्टिशन यह उससे वर पड़ रहा है कि यह हैं आपको फ़स्ट की सर्टिफिकेट निल सकता है और यह उसके निर्वित में लोग से तक्षा 3rd year में आ लिया है और 3rd year में पूरा किया है तो उसे graduate की degree यह जो मिलना चाहिए में लेगी और वह इसना तक बन जाता है इसी परकार से MA की कफ्षाओं के लिए भी चीज़ है MA, MSC, MSC के लिए भी बात है कि यह जो आपको पहली में 1st year में MSC का पहले सार करता है तो उसे diploma मिल जाएगा और यह जो में MSC या MA का बुसरा सार काफ्रिक लरके तो उसना बोलता है कि इसको दिल्वी प्राप्त हो जाएगी यह हमने देखा कि नई शिक्षानिती में कुछ नई बाते आई हैं जो कि हमारी पहनी राश्णिती में इन बातों का आभाव था यह कारन इसका है कि यह जो पूरी शिक्षानिती tic है वो पूरी तरह से ज्योट्साइक शिक्षानिती पर बना हुआ है जिसमें कि बच्चा जो भी अध्य चारता उसका अध्यान ब्याथ नहीं जाना वो तक आभी तक हैमें करके भी दिखिए उनको जौब नहीं मिलता है, सभी जानते हैं लेकिन यहां यह ने कि आप फस्ट्र करके भी आपको सार्टिफिकेट मिल रहा है और मेंट्रिक करके भी आपको आपको पुली दिन सार्टिफिकेट मिल रहा है वो गुरुमर्ता फुरुन शिक्षा यहां पर्म को प्राप्त होगी और यह पालगूले यही दर्शाना है कि बच्चे की निव मजबूत होनी चाहिए तीन से आठ साथ के बच्चे केल-केल में शिक्षा की जिविने गजीमतियों की जानकारी प्राप्त कर लेते हैं और इसके लिए उन्हें N.C.E.R.P. एक फ्योवस्थे धाचा बनाएगी यह इसतर दो हिस्से में होगा पहला 3-6 साल का जो उन्हें बताया था जो आंगनवाडी या वालू हंदिर के मात्याम से था फिर उसके बाद में वैश्विक इस्तर पर यह दी देखा जाए तरह है आई उबालब के मन्सिक लिकास एवं बहुतिक लिकास के लिए सर्वोत्तम बहने जाती है और इसी प्रकार 6-8 साल के बच्छे का प्षभूर पहली और दूसरी पास कर लेंगे प्री प्राइमरी से लेकर 3-7 लेकर 8-11 वर्ष्टा को जाए यह इसी प्रकार से बाद जिग्यासु प्रवितिक से मात्यूं से सीखेंगे और मिडिल स्टेज यह अपिन से बच्छा 3-8 साल वाँ बढ़ी तक और इस स्टेज जाओंगे यह विज्यान गणित के सासर कला या सामचिक विज्यान समों भी लेकर अज्यां रशाकते हैं सेकेंडरी स्टेज चार साल का है इस स्टर में 9-12 तक एक बच्छे होंगे यहां बच्छों को अलोजना हुक्ता का भी अवसर मिलेगा इस से बच्छे में मेहतर होगा वैहतर उसका विकास होगा और साइंस सब्जेक्ट के साथ आर्ट सब्जेक्ट को पढ़ने से उनका जमासिक विविवारिक ज्यान होगा वह भी बढ़ेगा और इसमें आएगा और जिसी जास्त अपनी पसंद के विशय तुन का आगे बढ़ सकेंगे इसके पूर विशास्त प्रिट्यान या बलाजमू का विशय एक साथ नहीं ले सकते थे जिसममें पांचमें तद्रवा चमा जीमि मात्र अवाश्या था रिचा विशय और नर्द चल्क On Nigeria इसके साथ है सेकेंड लेंग्रेश दूरूप में संस्क्रित भाशाप को लखा गया है और संस्क्रित भाशाप को पढ़ावा देने की बाद भी करी गई है शाले शिक्षा से लेकर उच्छी शिक्षा तक इसे प्रमुपता दी जाएची और अंग्रेशी विशय की अभी बारता समागत करती गई है फीस की सीमा भी तैब होगी कोई शिक्षा साथान अपनी मर्चिस से फीस नहीं दे सकेगा जो फीस एक बारत दारिक करती गई है उतनी फीस ली जा सकती है और सभी उच्छी शिक्षान अद्धानों में प्रवेश्च के लिए एक ही परवीक बारता गुद्ध का रह करता कि जिसके मात्यम से वाई चाहएं गिलिए क्ल मों जाए या किसी अन्यवियन साहिं एक ही टेस्ट जिसके मात्यम से वाई पगे बरक सबिंका बएट की चाहिज वर्षी टिग्री को ही मानिव प्रोज कोई जो अभी हमारा कोज sentir रहा है वंक प्रोज जर G7 वर्षी तो, 4 semester होते हैं और उसके माध्यां से उसको उसको आगे डिग्री मिलती है लेकिन अगम उन्ट को just- ये भी चाहारी होग जिसमें उन्हों को डिय इन संपावीश उन्हें एक लियुखा हो कि नहीं शेकष्चा सुच्छक बनने के लिए सब्सक्राइब हो तुमाना थे हैँ जोग सलागता है वो हैं चार वर्षी ये बीएड पोर्स जिसमें बीएडी कौप से लेकर बीएड सभी कुछ शामिल होगा फिलहार कुछी शिक्षन संथानों में बीएड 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 चल रहा है कुछ संस्कान इसकी डिमार्ड कर चुके हैं लेकिन अभी नहीं उनको प्राप्त हुआ है लेकिन इंडिये शिक्षनेती लागू हो जाती है अगले वर्ष से वैसे तो हमारी सरकार ने कहा दिया इसी वर्ष से प्रचूंगी आप सभी जानते हैं को रोना का चाल रहा है तो अब यह सब चीदे पढ़ाएं ऑनलाइन ही हो रही है और इसलिए यह पूरी जमीन इसका पार इसे लागू नहीं किया गया है लेकिन अगले वर्ष यह भी अभू करते हैं तो सभी महावित्यालियों को लिये वाला जो कोर्स या या लिये से बीट वाला वर्ष दखा जाएगा इस शिक्षनीती में एक और खास बात है कि विये जो पढ़ाई छोड़ कर जाते हैं उनके लिए भी अलग से सार्टिफिकेट डिपलोमा या डिगरी दी जा सकती है और नई शिक्षनीती केता है चात्रों को मल्टिपल एक्षिक्ट विकल्ब के साथ साथ तीन या चारा साल के इसनाथ है पार्टिक्रम में प्रविश लेने का भी आवसर ट्राप्ट होगा जिससे पढ़ाई चुपने के बाद उसे कोई तरक ना पड़े और बाद में पढ़ाई को अपनी कर सकता है जिससे उसे घविश में लोजगार के लिए उपियोंगी साबित होगी और नई शिक्षनीती के मल्टिपल एंट्री एवं एक्सिट के साथ व्यान पर बहु विश समद्र तौसर इसना तक शिक्षा की परिकल्बना की गई है इसकूली शिक्षा में भी बिल्कुल नया भूप आ गया है जैसा कि आजने आको बताया था अपनी भाशा काम चहें करने का भी मौकाई होगेगा। शाले शिक्षा में विज्ञान के साथ अन्य जिश्य पढ़ने से उनका ग्यान बदन होगा, उनके स्किल्डम रखोगी। यह सही शिक्षा को पढ़ने से उनमें कौशन दिकास होगा। शिक्षा पर सरकारी GDP का 6% खर्चों पर जो अभी तक 3.5 और 3.6 चल रहा था, तो यह अच्छी बात यह है कि अब शिक्षा पर भी अमारी सरकार ज्यादा से ज्यादा खर्च करेंगी और लोगों को रोजगार के अवसर भी कियाता होंगे। अब यह प्रशन होता है, नई शिक्षा निती में शिक्षा के साथ साथ कौशर विकास पर जोड़ दिया गया है, नई शिक्षा निती में अमोजू जूल परिवर्तन दिया गया है, और इसकूल शिक्षा के लिए चात्रों को विकास कौशर और उच्छे शिक्षा में सवाइब उठाए हैं जैसे कि देश के सतरी शिक्षकों इवन प्रशिक्षित शिक्षकों की बेहत कमी हैं यह हम सभी जानते हैं बहुत सारे स्कूल यहां पर कि अभी 30-40% ही पोस्ट फिल हैं और 60% तब शिक्षकों की भरती होना अन्यवार है लेकिन नहीं हो पारा चालिस लाग लाग शिक्षकों की आवश्यक्ता है और इस कमी को कैसे पुरा करेंगे सरकार को इस तरी प्रशिक्षक विशेश रूप से व्यावसाई प्रशिक्षकों की आवश्यक्ता है देश में नई शिक्षकों के लिए इस तरी शिक्षकों के बिना यह काम्याब हो भी नहीं सकते जब तक वो ट्रेंड़ इस टीचर नहीं मेलेंगे तब दक वो इस शिक्षक रूप को अच्छी तरह से लागू नहीं कर सकेंगे क्योंकि उदब प्रशिक्षक की नहीं होगे तो प्रशिक्षक रूप कैसे दे पाएंगे व्यावसाईब का या किसी भी इस्क्रिका नहीं नई शिक्षानीती में चात्रों को आट्वी से आट्मी तक वोशा विकास का प्रशिक्षान तो दिया ने जाएगा साथ ही साथ में वियुसाइब प्रशिक्षान की भी बात कही गई है और उसके लिए आफ़र दिये जाएंगे लेकिन स्कूलों में मात्र भाष्षा के साथ शेट्री माश्या की शिक्षा भी दी जाएगी और प्रीमर प्राइबरी जेपर उसकी शिक्षा है और अच्छी मतर से मजबूत करने का प्रावधान रखा गया है नई शिक्षानी की 2020 में बहुत सी नई बाते हैं जैसे मात्र भाष्षा में शिक्षा हैं व्यावसाई का शिक्षा हैं साइंस के साथ आर्स विशाई पढ़ना और प्री स्कूल तीन वर्ष ते कारण होगा पेले फिक्षा में व्यदो में प्री प्राववणी को लेकर काफी अलोजनाती थी कि तीन साथ बच्चे को प्रथम पाष्शाला घर होती है प्रथम गुरु मां होता रहा है तो पे इन्हें इन्हें इस पात समझ में आ हरही है यह इसकी अवश्यत्तर मैंसूस की गई कि ब चाहिए इस शिक्षानीती में प्राइमरी से लेकर उच्छी शिक्षा में अमुल जूल परिवर्तर किये गए हैं और एक नए भारत की अपिसित करने की और एक कदम भी उठाया है जिसे आधने मर् भारत की उवर्णा का पहला कदम भी कहा जा सकता है आधने भारत में की उजली तस्वीर इससे परिलक्षित हो रही है अब भारत विश्व की शिक्षा बिवस्था की बीच अपनी अलग पहचान बनाने में प्रामियांगों का विश्व की अनिक विश्व द्यालों के टेमपस भारत में आएंगे और वो दोज़गार के ने ने अवसर बिलेगी विश्व पटल पर यहां के चात्रों को एक अलग पहचान दिराएगा वोज़गार के ने अवसर बिलने पर और साथी अनुसंधार की नई तक ही विख्सित होगी तो देश की कतिभा देश में ही रहेगी और भारत को उचितम इस थान दिलाने में आप कोई कसन नहीं रहेगी थैंक यू सोबच